हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज की जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो आप एज अ मॉर्निंग ब्रेकफास्ट भी ले सकते हैं या इवनिंग snacks की कोई भी क्रेविंग हो उस सबको शांत करने के लिए रेसिपी मज़ेदार एंड then ये आप गिल्ट फ्री होके ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है उबले हुए चने। यहाँ पे कोई भी आप काला चना ले लीजिए, छोला चना। और यहाँ पे मैंने ले लिया है मसाले और नमक। मसाला में मैंने ले लिया है मिर्ची पाउडर और ले लिया है भुना हुआ जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, आमचूर पाउडर, हल्दी। इन सबको अच्छे से मैरिनेट करके मैं पाँच से दस मिनट के लिए रख दूँगी। यहाँ पे मैंने खीरा, प्याज, टमाटर, नींबू, मिर्ची इन सबको काट लिया है। और फिर अब मैं चली कढ़ाई। जी हाँ, यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है और मैंने यहाँ पे उबले हुए दो आलू ले लिए हैं। उसको छील के अच्छे से मैश कर लीजिए। थोड़ा सा आलू जो है हल्का सा खड़ा रहेगा, ये प्रॉपर अच्छे से मैश नहीं करना है। और मैंने यहाँ पे जीरा डाल दिया है और इसको अच्छे से चिटक जाने पे यहाँ पे मैं डाल दूँगी आलू और इसको अच्छे से भून लूँगी। और देन मैं ये जो मेरा मैरिनेट वाला चना है इसको मैं इसमें ऐड कर दूँगी और फिर मैं इसको अच्छे से भून लूँगी। अच्छे से भून जाने के बाद मैं इसको एक बाउल में निकाल लूँगी। ये बहुत जल्दी मुश्किल से पाँच से सात मिनट में भून जाता है। और फिर मैं इसको एक बाउल में निकाल लूँगी और फिर मैं इसमें जो सब्जियाँ हैं वो डाल दूँगी। तो यहाँ पे मैंने खीरा, प्याज, टमाटर इन सबको अच्छे से मिला दिया है और फिर यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया था, तो मुझे अलग से नमक ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। आपको जितना खट्टा खाना है आप इसमें नींबू ऐड कर सकते हैं। एंड देन आप इसको एज अ सेब और अनार के दाने कुछ भी डाल के अच्छे से गार्निश करके आप एज अ गेस्ट को भी सर्व कर सकते हैं। एंड देन आप भी इंजॉय करिए, खाइए एज अ इवनिंग snacks या एज अ ब्रेकफास्ट, किसी भी टाइम आप ले सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी नाश्ता है एंड बहुत ही जल्दी बनने वाला है, तो आप भी खाइए। एंड जो हाँ, जो कभी कमेंट हो तो प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर करिएगा। एंड हाँ, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए तो please subscribe to my channel and thank you. Enjoy, bye bye.